यहाँ पर हमारे पास ये क्वेश्चन है, तो सबसे पहले इसको इस तरह से लिख देते हैं। यहाँ पर जो डिनोमिनेटर है उसे हम सिंप्लीफाई कर सकते हैं। वैसे अगर आपको डायरेक्ट पता है कि sine four x plus cos four x ये होता है one minus two sine square x cos square x. अगर आपको डायरेक्ट पता है फिर तो अच्छी बात है, डायरेक्ट अगर नहीं पता है तो मैं आपको बता देता हूँ। तो हमारे पास जब भी ये होता है sine four x plus cos four x, देखो यहाँ कॉस पहले लिखा है, साइन बाद में लिखा है, एक ही बात है, ओके। इससे हम लिख सकते हैं साइन स्क्वायर एक्स का whole square plus cos square x का whole square. A square plus B square क्या होता है? A square plus B square ये होता है ए प्लस बी का whole square minus two A B. यही प्रॉपर्टी हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। Sine square x plus cos square x का whole square minus two A B, यानी ये हो जाएगा one minus two sine square x cos square x, है ना। यहाँ पर ये हम लिख सकते हैं, तो ये इंटीग्रल बन जाएगा zero to pi by four sine x cos x upon one minus two sine square x cos square x d x. अब यहाँ पे हम ऊपर नीचे अगर टू का मल्टीप्लाई करें, क्योंकि हमें नीचे परफेक्ट स्क्वायर बनाना है two sine x cos x का, तो यहाँ पे फोर चाहिए होगा। ऊपर भी अगर टू हो जाए तो ये भी इकट्ठा कर देंगे हम, साइन टू एक्स बन जाएगा। यानी टू का ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करना एक समझदारी है। Two sine x cos x upon two minus four sine square x cos square x d x, ठीक है ना। ओके, ये हो जाएगा zero to pi by four two sine x cos x upon two minus two sine x cos x का होल स्क्वायर।
ठीक है। और इसे हम साइन टू एक्स लिख सकते हैं, zero to pi by two ये हो जाएगा sine pi by four by pardon, sine two x upon two minus sine square two x, है ना, साइन टू एक्स हो जाएगा। अब because whole square है तो ये sine square two x d x, ठीक है, ओके। अब यहाँ पे ये क्या हो, अब देखो न्यूमरेटर में है sine two x, sine x differentiation होता है कॉस एक्स का। अब यहाँ पर हम ऑब्वियसली कॉस एक्स तो है नहीं, तो कॉस में कन्वर्ट कर देते हैं, इतना मुश्किल नहीं है। Zero to pi by four यहाँ पर है sine two x upon two minus, ये हम लिख सकते हैं one minus cos square two x, zero to pi by four sine two x upon one minus one यानी वन हो जाएगा, one plus cos square two x, ये आ गया है। और अब हम वापस पुट करेंगे, आई मीन टू से अब हम यहाँ पे पुट कर सकते हैं, put cos two x equals to t, तो मिलेगा हमें क्या, माइनस टू साइन, मतलब देखो कॉस टू एक्स का होता है differentiation minus sine two x, और टू एक्स का फिर से करेंगे तो टू हो जाएगा, वो मैं आगे लिख देता हूँ d x equals to d t, यानी sine two x d x हो जाएगा माइनस हाफ डी टी। तो जो इन अच्छा यहाँ पर हमें लिमिट भी चेंज करनी होगी, because x को अब हमने टी के फॉर्म में लिख दिया है। तो यहाँ पे दो तरीके हैं, या तो आप पूरा इंटीग्रेट करके बाद में लिमिट पुट कर दो, आई मीन टू से इंटीग्रेट करो वापस एक्स में लेके आओ और फिर सेम लिमिट रहने दो, और या फिर लिमिट चेंज कर दो। तो यहाँ पे चलो लिमिट बदल देते हैं, मुश्किल नहीं है बिल्कुल भी। देखो अगर x है ज़ीरो, मैं बात कर रहा हूँ लोअर लिमिट की, अगर x ज़ीरो है तो t क्या होगा, तो t cos ज़ीरो यानी वन हो जाएगा, है ना। और अगर x है पाई बाई फोर तो यहाँ पुट करो पाई बाई फोर तो पाई बाई टू हो जाएगा, यानी t हो जाएगा ज़ीरो। क्यों? क्योंकि cos pi by two zero होता है। तो लिमिट जो zero to pi by four थी अब वन टू ज़ीरो हो गई है। तो one to zero माइनस हाफ हम आगे ले सकते हैं, ये हमने आगे लिख दिया है, और one upon one plus t square d t. और क्लियरली आप समझ गए होंगे कि ये टेन इनवर्स टी का फॉर्मूला हो, इसका इंटीग्रेशन टेन इनवर्स टी होता है, डायरेक्ट फॉर्मूला है, बिल्कुल डायरेक्ट फॉर्मूला। लिमिट पुट करेंगे हम, ये है one to zero. Upper limit put करेंगे हम tan inverse zero minus tan inverse one, ठीक है। तो ये हो जाएगा minus half tan inverse zero is zero और ये है पाई बाई फोर, तो ये पाई बाई एट हो जाएगा और ये हमारा आंसर है, ठीक है। तो आई होप ये सोल्यूशन आपको अच्छे से समझ आ गया होगा।